पता है कि हर एक बच्चे में जो कैलीबर है वो डिफरेंट तरीके का है वो अपने आप में जो कैपेबिलिटीज रखता है वो डिफरेंट है वो अपने आप में विनर है अपने आप में चैंपियन है लिकिन फिर भी हम लोग कमपैरिजन करते हैं कंपैरिजन किस चीज़ का कंपैरिजन उसका तो जहीं में सेलेक्शन हो गया तेरा क्या हुआ उसका तो नीट में सेलेक्शन हो गया तेरा क्या हुआ अरे हमारे साथ में होता है अरे उसके तो व्यूज आ रहे है तेरा क्या हुआ उसके तो सब्सक्राइबर बढ़ रहे है तेरा क्या हुआ तो यह comparison एक सबसे बड़ी problem है और आज मैं specially comparison करने वालोग specially बच्चों के point of view से सोचू तो parents को बोलना चाहता हूँ और उनके पड़ोसे को बोलना चाहता हूँ अगर आप अपने बच्चे का comparison किसी और बच्चे से कर रहे है उसमा आपको बता रहा हूँ आप गलत कर रहे है वो अपने आप में एक winner है और यह attitude आपको बदलना होगा क्योंकि वो अपने आप में winner है वो अपने आप में champion है और अगर आपने comparison करना बंद नहीं किया तो वो अपने आप पे शक करना शुरू कर देगा कि क्या में कुछ हूँ भी क्या इसी लिए यह कहानी आज मैं आपको सुना रहा हूँ स्पेशली उन पैरेंट्स को और उन लोगों को जो सिर्फ comparison करके लोगों को मार देते हैं लोगों की winner capability को खतम कर देते हैं